Hello everyone, welcome to world updates. मैं हूं shashank lakhera. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल जो है सब्सक्राइब कर दो। आज के समय जो पार्लियामेंट्री कमेटी है वो यहाँ पे ये कह रही है कि भारत की सरकार को जल्द से जल्द सेकंड इंडिजीनियस जो aircraft carrier है उसको अप्रूव कर देना चाहिए। बहुत ही जल्द इस पे जो है काम शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि अगर आप हर्डल्स देखोगे तो बहुत सारे हर्डल्स हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। अगर ये aircraft carrier डेवलप नहीं हुआ तो आने वाले समय में india को बहुत ही ज़्यादा जो है प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकती है। इसके साथ साथ और भी आर्टिकल्स यहाँ पे पब्लिश हुए हैं कि indian navy को एक बहुत ही बड़ा पुश देना चाहिए अपने नए aircraft carrier को लेके। इसके साथ साथ नए फाइटर जेट्स भी जो है परचेज करने चाहिए। देखिए आज के समय india के पास फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट आपको देखने को मिलेगा नहीं। बेसिकली जो 5th generation fighter jet है वह हमारे पास है नहीं। हमने हाल ही में राफेल को जो है परचेज किया है, लेकिन जितने राफेल हमने परचेज किए हैं उतने से हमारा काम जो है नहीं चलने वाला। हमको और भी जो फाइटर जेट्स हैं उनकी यहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है। पार्लियामेंट की जो पैनल है ना, वो यहाँ पे ये कह रही है कि फाइटर जेट्स का भी जो प्रोक्योरमेंट है उसको हमको बिल्कुल डिले नहीं करना चाहिए। जल्द से जल्द भारत की सरकार को फैसला लेना चाहिए ताकि भारत अपना जो दूसरा aircraft carrier है उसको यहाँ पे डेवलप कर पाए और जो फाइटर जेट्स हैं उनको भी जो है हम प्रोक्योर कर लें। और रिसेंटली आपको याद होगा 2 सितंबर 2022 को भारत ने 23,000 करोड़ रुपए जो है खर्च किए थे, तब जाके INS Vikrant को जो है बनाया गया था। INS Vikrant indigenously डेवलप किया हुआ aircraft carrier है। जी हाँ, भारत के पास पहले यहाँ पे कोई भी कैपेबिलिटीज नहीं थी कि हम जो है aircraft carrier को यहाँ पे डेवलप कर पाएँ, लेकिन भारत ने काफ़ी कोशिश करी made in India make in India जो प्रोजेक्ट है उसके अंडर में इस पूरे aircraft carrier को जो है डेवलप किया गया और इसकी कॉस्ट थी 23,000 करोड़, मतलब 2.9 बिलियन डॉलर्स। अपने आप में एक बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। और देखिए इसको विक्रांत नाम दिया गया था। भारत का जो पहला aircraft carrier था जो हमने किसी देश से यहाँ पे परचेस किया था, उसी के नाम पे इसको जो है रखा गया है। और INS Vikrant 1961 में जो है इसको हमने परचेस किया था। बेसिकली इसका मीनिंग होता है करेजियस संस्कृत में। इसके बाद भारत की सरकार ने यह डिसाइड किया कि हम जो है अपने खुद के जो aircraft carrier है उनको यहाँ पे डेवलप करेंगे। बेसिकली जो पहला विक्रांत था उसको भारत ने यूके से खरीदा था। दूसरा जो INS vikramaditya हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो आपको देखने को मिलेगा रशिया से। हमने उसको रशिया से परचेस किया था। लेकिन INS Vikrant जो रिसेंटली डेवलप हुआ है उसको भारत ने खुद डेवलप किया है। 1999 में कारगिल वॉर के समय जो है इसकी ज़रूरत यहाँ पे समझ में आ गई थी कारगिल वॉर के समय से कि aircraft carrier जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। कई सारे वॉर जो है भारत ने लड़े हैं। इन सब चीज़ों को देखते हुए, जिस तरीके की हमारी बॉर्डर है उसको देखते हुए aircraft carrier जो है बिल्कुल यहाँ पे गेम चेंजर साबित होगा। तो 1999 में भारत की सरकार ने काम जो है शुरू कर दिया था। और अगर आप INS Vikrant को INS vikramaditya से कंपेयर करोगे तो INS Vikrant का जो डिस्प्लेसमेंट है वो 65,000 टन आपको देखने को मिलेगा। इसमें कई सारी एडवांस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया, कई सारे एडवांस वेपन सिस्टम्स को यूज़ किया गया। मतलब आज के समय india के पास दो aircraft carrier है, लेकिन जिस तरीके की हमारी बॉर्डर्स है तो दो aircraft carrier जो है हमारे बिल्कुल यहाँ पे काम नहीं आ सकते। हमको एक aircraft carrier जो है और यहाँ पे चाहिए। और प्रेजेंटली अगर आप indian navy में देखते हो तो आपको दो जो aircraft carrier है वो एक्टिव मोड में देखेंगे। एक तो INS Vikrant है और एक INS vikramaditya है। बेसिकली INS Vikrant को हमने रशिया से परचेस किया है, जिसका डिस्प्लेसमेंट है 45,000 टन, और INS Vikrant जिसको भारत ने खुद यहाँ पे डेवलप किया है। और देखिए ये भारत का फर्स्ट खुद का डेवलप किया हुआ aircraft carrier है। और अगर हम बात करें हमारे पड़ोसी देश चाइना की, तो चाइना के पास आपको तीन aircraft carrier देखने को मिलेंगे और usa के पास लगभग तेरह aircraft carrier है। जी हाँ, अमेरिका के पास बहुत पैसे हैं तो अमेरिका अपनी टेक्नोलॉजी का जो है बिल्कुल यहाँ पे फुल यूज़ करता है और बहुत सारे aircraft carrier जो है इन्होंने डेवलप करके रखे हुए हैं। बट पाकिस्तान के पास आपको एक भी aircraft carrier जो है देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन देखिए अगर हम बात करें चाइना और पाकिस्तान दोनों की, तो अगर दोनों को काउंटर करना है तो बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास तीन aircraft carrier जो है बिल्कुल यहाँ पे होने चाहिए। और देखिए भारत का जो 3rd aircraft carrier है ये बिल्कुल एक एम्बिशियस प्रोजेक्ट होगा, क्योंकि हमको अपनी नेवल कैपेबिलिटीज़ को अगर एक्सपेंड करना है तो बहुत ज़रूरी है कि भारत को अपना तीसरा जो aircraft carrier है उसको यहाँ पे डेवलप करना होगा। इसके साथ साथ इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना का इन्फ्लुएंस जो है काफ़ी बढ़ता जा रहा है, तो एक रीज़न तो यहाँ पे ये भी है कि india को बिल्कुल अपने इस प्रोजेक्ट को जो है पास कर देना चाहिए। और हाल ही में जो पार्लियामेंट्री पैनल है उसने भी ये कहा है कि डिफेंस मिनिस्ट्री को जल्द से जल्द फाइनल डिसीजन लेना चाहिए ताकि प्लानिंग प्रोसेस जो है यहाँ पे हम शुरू कर सकें अपने 3rd aircraft carrier के लिए। और देखिए अगर आप aircraft carrier को देखोगे ना तो ऐसा नहीं है कि अगर अभी भारत सरकार ने इसको पास कर दिया तो ये दो चार साल में बनके तैयार हो जाएगा, नहीं, इसको बनने में काफ़ी समय लगेगा, काफ़ी सारा फंड जो है यहाँ पे रेस किया जाएगा, उसके बाद फाइनली जाके एक और aircraft carrier जो है बनके यहाँ पे तैयार होगा। हालांकि अगर आप INS Vikrant से इसको कंपेयर करोगे तो उससे कम समय लगने वाला है, क्योंकि INS Vikrant में हमारे पास उतनी टेक्नोलॉजी थी नहीं, हमने जो है बहुत सारी यहाँ पे परेशानियां झेली, उसके बाद जो है एक aircraft carrier बन के यहाँ पे तैयार हुआ। मतलब आज के समय हमारे पास पूरी टेक्नोलॉजी है, हम बहुत ही कम समय में एक अच्छा aircraft carrier जो है बिल्कुल यहाँ पे डिज़ाइन कर पाएंगे। और देखिए अगर आप india का बॉर्डर देखोगे ना तो एक तरफ आपको देखने को मिलेगा चाइना, एक तरफ आपको देखने को मिलेगा पाकिस्तान। दोनों ही देशों के साथ हम जो है वॉर लड़ चुके हैं। चाइना के साथ एक वॉर हो चुका है, पाकिस्तान के साथ हमने कई सारे वॉर यहाँ पे लड़ चुके हैं। और अगर आप ये पूरा बॉर्डर देखोगे ना, मतलब सी बॉर्डर भी देखोगे तो Arabian Sea, Bay of Bengal, south में भी आपको जो चाइना का इन्फ्लुएंस है वो यहाँ पे नजर आएगा, क्योंकि हम्पनटोटा जो पोर्ट है श्रीलंका का वो चाइना ने जो है लीज पे लेके रखा हुआ है। और देखिए ये बात किसी से छुपी है नहीं कि चाइना कंटिन्यूअसली जो है अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। चाइना ये कहता है कि अरुणाचल प्रदेश का जो एरिया है वो चाइना को बिलोंग करता है। ऑलरेडी इन्होंने तिब्बत के एरिया को जो है कब्जा के रखा है। लद्दाख में आपको स्टैंड ऑफ बिल्कुल देखने को मिलेगा और लद्दाख बॉर्डर के पास चाइना ने अपने फिफ्थ जनरेशन के जो फाइटर जेट्स हैं उनको भी डिप्लॉय करके रखा हुआ है। मतलब आने वाले समय में बिल्कुल जो है एक कॉन्फ्लिक्ट हमको देखने को मिल सकता है। हालांकि मैं तो यहाँ पे यही कहूँगा कि कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, लेकिन देखिए सिचुएशन जिस तरीके की है ना, तो बिल्कुल हमको जो है ऑफेंसिव एंड डिफेंसिव मोड बिल्कुल यहाँ पे चाहिए। मतलब भारत को बिल्कुल अपनी तैयारी करके रखना चाहिए। अब अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के पास aircraft carrier है नहीं, लेकिन फिर भी अगर हमको मान लो पाकिस्तान में बॉम्बिंग करनी है तो aircraft carrier जो है बिल्कुल यहाँ पे गेम चेंजर बन सकता है। इसके साथ साथ साउथ में आपको चाइना का इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। इंडो पैसिफिक रीजन में वैसे ही चाइना जो है अपनी डोमिनेंस बढ़ाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। तो बेसिकली इन ऑल अगर हमको चाइना पाकिस्तान दोनों को काउंटर करना है तो हमको आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों की जो है बिल्कुल यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। इसके साथ साथ अगर वॉर होता है तो इसमें आपको साइबर, सैटेलाइट्स, इन सब का भी जो है एक मेन रोल बिल्कुल यहाँ पे देखने को मिलेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, रिसेंटली अगर आपने एक चीज़ पे ध्यान दिया होगा तो चाइना के प्रेसिडेंट जिनपिंग रशिया गए थे पुतिन से मिलने। वहां पे उन्होंने एक चीज़ बिल्कुल यहाँ पे कही है कि आने वाले समय में कुछ यहाँ पे बड़ा होगा। तो बड़ा या तो ताइवान पे हमला हो सकता है, इंडिया से वॉर हो सकता है। तो चाइना के कॉन्फ्लिक्ट आपको सभी देशों से बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और देखिए अब एट लास्ट अब आप यहाँ पे ये पूछोगे कि इंडिया के पास दो aircraft carrier तो अभी हैं, तो हम यहाँ पे तीसरा क्यों डेवलप करें, क्यों जो है हम इतने सारे पैसे यहाँ पे खर्च करेंगे। देखिए इसका सिंपली रीज़न यहाँ पे ये है कि मायने ये नहीं रखता कि आपके पास कितने वेपन्स हैं, मायने ये रखता है कि एट लास्ट जब यहाँ पे बारी आएगी लड़ाई की तो आपके पास कितने वेपन्स एक्टिव मोड में है। मतलब चाहे वो न्यूक्लियर वेपन हो, चाहे वो aircraft carrier हो। बेसिकली अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान के पास न्यूक्लियर वेपन इंडिया से ज़्यादा है, लेकिन इंडिया के एक्टिव मोड में जो है सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन आपको देखने को मिलेंगे। वैसे अगर हम बात करें aircraft carrier की, तो मान लीजिए कभी दो फ्रंट पे यहाँ पे लड़ाई हो गई ना, तो उस कंडीशन में अगर हमारे पास दो एयरक्राफ्ट एक्टिव कंडीशन में है, मतलब लड़ाई पे लड़ने की कंडीशन में है, तो बिल्कुल बहुत अच्छा होगा, ये बिल्कुल यहाँ पे गेम चेंजर साबित होगा। और देखिए एक बात यहाँ पे ये भी है कि जो aircraft carrier होता है ना, उसके मेंटेनेंस में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। आप ये मत सोचिए कि उसको आप कहीं भी जो है यहाँ पे आप उसका मेंटेनेंस कर सकते हो, नहीं ऐसा नहीं होता। जो नेवल कमांड्स है वहीं जो है इसको भेजा जाएगा, वहीं जो है इसका पूरा मेंटेनेंस होगा, वहीं जो है इसका पूरा काम होने वाला है। और इसके साथ साथ Rafael m, Rafael marine की भी जो है यहाँ पे बात चल रही है INS Vikrant के लिए। Rafael marine को भी जो है बिल्कुल यहाँ पे परचेस करना चाहिए, ताकि आने वाले समय में हम जो है अपनी कैपेबिलिटीज़ को और यहाँ पे इंक्रीज कर पाएँ। तो एट लास्ट आई होप कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ यह था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।